Season five episode seven start होता है और ड्रग डील के लिए माइक वॉल्टर जैसे सब आए हुए होते हैं। जब वह ड्रग डीलर भी आता है तो वॉल्टर उससे बोलता है कि हम मेथलमिन अब तुम्हें नहीं मिलने वाला। फिर ड्रग डीलर माइक को बोलता है कि ये कौन है? तो वॉल्टर बोलता है, अब तुम्हारी डील मुझसे होगी। वो फिर उसे डील देता है कि पूरे दो थाउज़ेंड गैलन से वो मैं तुम्हें नहीं दूँगा, वो मैं ही रख लूँगा। मैं कुक करूँगा और फिर तुम्हें डिस्ट्रीब्यूशन के लिए दूँगा। थर्टी फाइव परसेंट डिस्ट्रीब्यूशन मैं तुम्हें दे सकता हूँ, क्योंकि मेरा पार्टनर अब इस बिज़नेस में नहीं रहने वाला। वॉल्टर फिर इलाबरेट करता है कि मुझे तुम्हारे बिज़नेस के बारे में सब पता है। तुम जो मेथ सेल करते हो, उसकी क्वालिटी बहुत ही घटिया है। तुम मेरे प्रोडक्ट को मैच करने के लिए उसमें कलरिंग डालते हो। तो तुम्हें मुझे मेरा प्रोडक्ट सेल तो करना है, पर तुम उसे जनरेट नहीं कर सकते। तो वो ड्रग डीलर बोलता है, अगर मैंने तुमसे सब मेथ ले लिया तो कंपटीशन नहीं रहेगी और मैं सेल कर सकूँगा। फिर लोगों को क्वालिटी की डिमांड नहीं रहेगी। तो वॉल्टर बोलता है कि जब तुम क्वालिटी दो देते हो तो डिमांड भी बढ़ जाता है और क्वालिटी अच्छी होगी, यानी कि साइंटिफिक तरीके से कुक कुक करोगे तो मेथ भी बहुत ज़्यादा बनता है। तो इसलिए तुम्हें क्वालिटी चाहिए ही। तो मैं तुम्हें ये डील दे सकता हूँ कि तुम मेरा प्रोडक्ट सेल कर सकते हो। अभी मेरे पास फोर्टी पाउंड्स है तो मैं डायरेक्टली शिप तुम्हें कर सकता हूँ। तो ये डील वो ड्रग डीलर कर लेता है। वो वॉल्टर का नाम पूछता है तो वॉल्टर बोलता है कि तुम्हें मेरा नाम पता है, मैंने गस को मारा था, मैं वही हूँ। तो फिर वो ड्रग डीलर बोलता है कि कार्टेल ने गस को मारा था, पर माइक उसे बोलता है कि नहीं, कार्टेल ने नहीं मारा था। फिर उसका नाम लेता है हाइजनबर्ग। ये बहुत ही आइकॉनिक सीन है और बहुत सारे लोग इस सीन को बार बार यूज़ करते हैं उनकी वीडियोस में। जब भी breaking bad का एनालिसिस वगैरह होता है तब वो सीन आता है। फिर माइक को वो 500 के दे देते हैं। वॉल्टर ने सिर्फ एक ही पार्टनर उसका निकल रहा है और इसके लिए ही 500 के उसने लिए हुए होते हैं। जैसे बोलता है कि मैं भी इस बिजनेस से निकलने वाला हूँ तो मुझे भी 5 मिलियन डॉलर्स चाहिए। तो वॉल्टर बोलता है कि हम इस ट्रांजिशन को अच्छे से निकाल ले, फिर हम पैसों की बात करेंगे। फिर वो सब उनके ऑफिस पर आते हैं तो माइक जेसी को बोल रहा होता है कि मैं अब यहाँ से जा रहा हूँ। जेसी बोलता है कि हम मिलते रहेंगे, पर माइक को पता होता है कि वॉल्टर उसे नहीं जाने देने वाला, तो ये भी उसे क्लियर कर देता है। माइक वॉल्टर को बताता जाता है कि तुमने जो डीए के यहाँ बग लगाया है तो तुम्हें वो निकालना पड़ेगा। डीए एक स्वीप करता है और उसमें ये पकड़ा नहीं जा सकता, वो ये काम उसे बता देता है। तो वॉल्टर बोलता है कि क्या तुम मुझे thank भी नहीं करने वाले इस सब पैसों के लिए। तो माइक उस पर हंसता है और फिर वहाँ से चला जाता है।
जो मेथलमिन होता है तो वॉल्टर अब उसे मूव करना चाहता है, तो इसलिए वो कार वॉश में उसे ले आया हुआ होता है। जेसी फिर से स्काइलर से बात करना चाहता है, पर स्काइलर वहाँ से निकल जाती है। नेक्स्ट सीन में हमें एक लॉयर दिखाया गया है जो बैंक में आया हुआ होता है। वो उन बैंक की, उस बैंक की जो एम्प्लॉय होती है उससे कीज लेता है। फिर वो लॉकर रूम में जाता है और बैग से पैसे निकालता है और बहुत सारे लॉकर्स में अलग अलग पैसे वो रख रहा होता है। वो जब बाहर आता है तो माइक से वो बात करता है। माइक अब सब लोगों को पैसे पे करने वाला होता है। उसके जो फाइव मिलियन होते हैं उसमें से वो पैसे निकाल कर उन सब लोगों को पेरोल पर रखने वाला होता है, यानी कि वो किसी से बात ना करे। उन लोगों की फैमिलीज़ के बारे में भी वो बात करते हैं। लॉयर उसे बताता है कि उन फैमिली को थोड़े थोड़े पैसे अगर मिलते रहे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। फिर नेक्स्ट सीन में माइक हमें उसके एक जगह पर दिखाया गया है। उस जगह वो उसका लैपटॉप जो होता है जिस पर वो डीए के सब बातें सुन रहा होता है, उस लैपटॉप को वो गाड़ देता है। फिर वो सब काम कर कर अपने घर आता है। वो जब घर आता है तो डीए उसके घर पर रेड मारती है। उन्हें उसके घर पर कुछ भी नहीं मिलता। जेसी और वॉल्टर फिर से लैब में होते हैं तो जेसी वॉल्टर से पूछता है कि मेरे पैसे मुझे चाहिए। तो वॉल्टर बोलता है कि तुम्हारे पास पोटेंशियल है, मेरी तरह ही बेस्ट तुम कुक कर सकते हो, तो इस पोटेंशियल को तुम वेस्ट क्यों कर रहे हो? कुछ चंद पैसों के लिए तुम इससे आउट नहीं ले सकते। अगर तुम्हें पैसे मिल भी गए तो तुम क्या करोगे? जेसी बोलता है कि मैं फिगर आउट कर लूँगा। फिर उन दोनों की फाइट हो जाती है और जेसी बोलता है कि अगर तुम्हें पैसे नहीं देने मत दो, पर मैं अब ये नहीं करने वाला। तो वॉल्टर बोलता है कि तुम्हें मैं एक पेनी भी नहीं देने वाला। फिर हम डीए ऑफिस में आते हैं और वहाँ एक मीटिंग चल रही होती है। Hank का जो प्रीवियस बॉस होता है वो सबको ब्रीफ कर रहा होता है। फिर वो Hank को बोलता है कि तुम जो माइक पर वगैरह नज़र रख रहे हो तो ये सर्विलेंस तुम्हें अब हटा देनी चाहिए, तो इससे तुम्हें कुछ भी हासिल नहीं हो रहा और बहुत सारे पैसे वेस्ट हो रहे हैं, तुम्हें कुछ लीड्स भी नहीं मिल रही। ये तुम्हारा प्रीवियस केस था इसलिए तुम इमोशनल हो रहे हो, तो अभी तुम्हें ये ड्रॉप कर देना चाहिए। फिर ये मीटिंग हो जाने के बाद जब Hank का पार्टनर उसे मिलने आता है तो Hank उसे बोलता है कि हमें अब माइक से सर्विलेंस निकालना है। Hank बोलता है कि माइक के जो आदमी है वो अभी भी पेरोल पर है, इसलिए वो किसी से भी बात नहीं कर रहे हैं। माइक का जो लॉयर है उस पर हमें नज़र रखनी चाहिए, तो अब वो उस पर सर्विलेंस रखने वाले होते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें वॉल्टर के साथ टॉड मैथ कुक करते हुए दिखता है। अब जेसी इससे आउट हो चुका है तो वो टॉड की हेल्प लेता है। टॉड बहुत ही सीखने के लिए कीन होता है। वो बहुत सारे नोट्स वगैरह बना रहा होता है और बहुत ही इंटरेस्ट से वो सब सीख रहा होता है। उनका जब कुक हो जाता है, बहुत सारा अच्छा यील्ड आ जाता है, तो वॉल्टर उससे बोलता है कि हमें सिर्फ अब पैसों की बात करनी है। तो टॉड उससे बोलता है कि पैसों का हम बाद में बात कर लेंगे।
जब मुझे ये अच्छे से करना आ जाएगा तब हम पैसों की बात करेंगे। नेक्स्ट सीन में जब फिर से माइक का लॉयर सब पैसे रखने के लिए आया हुआ होता है तो डीए एजेंट उसे वहाँ पकड़ लेते हैं। वॉल्टर और स्काइलर जब डिनर टेबल पर होते हैं तो वॉल्टर उससे कन्वर्सेशन स्टार्ट करता है और बोलता है कि अब मेरा नया पार्टनर है, उसे मुझे लगता है कि अब ये पार्टनरशिप बहुत चलेगी। पर स्काइलर को कोई भी इंटरेस्ट नहीं होता है तो वहाँ से वो डायरेक्टली उठ जाती है और चली जाती है। फिर वॉल्टर हमें फिर से हैंक के ऑफिस में दिखाया गया है और फिर वो सिर्फ फिर से वही स्टोरी बताता है कि स्काइलर मुझसे बात नहीं करती वगैरह वगैरह, और वो रोने लगता है। हैंक वहाँ से नहीं उठ रहा होता तो वो उससे कॉफ़ी मांगता है। जब वो हैंक कॉफ़ी लेने जाता है तब उसके फ्रेम से वो बग बग निकाल लेता है, यानी कि उसका जो ऑडियो डिवाइस होता है वो वहाँ से निकाल लेता है। जब हैंक वापस आता है और उससे बात करना चाहता है तब हैंक का पार्टनर वहाँ आता है और वो बोल रहे होते हैं कि हमें हमने माइक का जो लॉयर है उसे पकड़ लिया है। ये वॉल्टर सुन लेता है। माइक पार्क में होता है और उसके लॉयर का उसे कॉल आता है। लॉयर उसे बताता है कि मुझे प्रॉब्लम है और हमें बात करनी चाहिए। वो उसे एक जगह बुला रहा होता है। फिर वॉल्टर उसे कॉल करता है कि तुम्हारे लॉयर जो है उसे पकड़ा गया है और उन्हें तुम्हें वहाँ से भाग जाना चाहिए। फिर माइक भी उस पार्क में कुछ पुलिस ऑफिसर्स को देखता है और फिर वहाँ से भाग जाता है। फिर जेसी और वॉल्टर ये एक प्रॉब्लम है इसलिए सॉल के पास आए हुए होते हैं। सॉल उसे बोलता है कि अगर माइक पकड़ा भी गया तो माइक कुछ भी नहीं बोलने वाला, पर उसके जो सब लोग हैं, जो नाइन गाइज है जो जेल में हैं, तो वो कुछ ना कुछ तो बोल देंगे, क्योंकि अब उनके पास पैसे भी नहीं आने वाले। माइक उनको कॉल करता है और बोलता है कि मेरे जो पैसे हैं वो किसी को मुझे लाकर देने पड़ेंगे। माइक सिटी के बाहर होता है और वही उसे पैसे चाहिए होते हैं। जैसे सॉल नहीं जा सकते क्योंकि उस पर सर्विलेंस चल रही होती है, तो वॉल्टर बोलता है कि मैं उन्हें जाकर देकर आऊँगा। जो माइक की पैसों की बैग होती है उसमें एक गन भी होती है। वॉल्टर जब माइक को पैसे देने जाता है तो बोलता है कि तुम्हारे जो नौ आदमी हैं तो मुझे उन सब के नाम चाहिए। तो माइक मानता नहीं और बोलता है कि मेरे पैसे दे दो, तो वो उससे छीन लेता है और उनका फिर फाइट हो जाता है। माइक उसे बोलता है कि सब ठीक चल रहा था, हमारा ऑपरेशन गस के अंडर बहुत ही अच्छे से चल रहा था, पर तुम्हारा ईगो है इसलिए हमें ये सब ऑपरेशन बंद करना पड़ा। गस को तुमने मार दिया और सब चौकट हो गया। माइक जाकर गाड़ी में बैठता है, पर वॉल्टर को बहुत सारा गुस्सा आया हुआ होता है, तो वो माइक की गन लेता है और माइक को शूट करता है। माइक गाड़ी चलाकर आगे जाता है पर उसकी गाड़ी ठुक जाती है। वॉल्टर जब उसकी गाड़ी के पास जाता है तो माइक वहाँ नहीं होता। माइक थोड़ा सा आगर आगे जाकर एक रिवर के पास बैठा हुआ होता है। वॉल्टर को फिर रियलाइज़ होता है कि वो लीडिया से उस सब नेम्स को ले सकता है। माइक उसे शांत रहने के लिए बोलता है। वो उसे बोलता है कि मुझे चैन से मरने दो। वो फिर उस सनसेट को, उस रिवर को आराम से देखता है और सुकून से वही गिर जाता है, यानी कि वहाँ वो मर जाता है। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।